Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है मोगरा का पौधा। आज जुलाई महीने की 10 तारीख है। जुलाई महीना यानी बारिश का महीना, और बारिश का टाइम यानी कि पौधे की ग्रोथ को बढ़ाने का और फ्लावरिंग लेने का बहुत ही बढ़िया टाइम है ये। इस समय अगर आप थोड़ा सा काम अपने मोगरा के पौधे के ऊपर करेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा घना हो जाएगा। आप में से अगर कोई है आपका पौधा ग्रोथ नहीं कर रहा है या फिर फूल नहीं दे रहा है तो ये वीडियो आज का आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा मोगरा का पौधा काफ़ी घना है और इसके अंदर अनगिनत सैकड़ों कलियां बनी हुई हैं। आपको भी ऐसे ही अगर अपने पौधे के अंदर ग्रोथ चाहिए और ऐसी ही भर भर के कलियां और फूल चाहिए तो आपको कौन सा फर्टिलाइज़र इस समय आपके पौधे को देना है, ये सारी जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला पॉइंट, काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि उनका जो पौधा है वो ग्रोथ नहीं कर रहा है, उसने ग्रोथ करना बंद कर दिया है, नई पत्तियाँ उसके अंदर निकल करके नहीं आ रही हैं। और अगर पौधा ग्रोथ ही नहीं कर रहा है, नई पत्तियाँ नहीं आ रही हैं, तो फिर मोगरा के ऊपर आपको कलियाँ और फूल नहीं मिलेंगे। तो अगर आपका मोगरा का पौधा ग्रोथ नहीं कर रहा है तो इसके पीछे तीन कारण हो सकते हैं। पहला तो जिस मिट्टी में आपने अपने मोगरा के पौधे को लगाया है, आपके पौधे की मिट्टी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, जिसमें जड़ों की ग्रोथ नहीं हो रही है। तो अगर इस सीज़न आप मोगरा का नया पौधा लगा रहे हैं तो अच्छे से कंपोस्ट मिट्टी के साथ मिलाकर ही पौधे को लगाएं, जिससे कि ड्रेनेज अच्छी रहे और मिट्टी अच्छी होने पर जड़ों की ग्रोथ भी अच्छी रहती है। लेकिन अगर आपका पौधा आप लगा चुके हैं, पुराना है, फिर भी ग्रोथ नहीं कर रहा है, तो आप इसकी रिपोर्टिंग कर सकते हैं। फिर से कंपोस्ट और नई मिट्टी को मिला करके अपने पौधे की रिपोर्टिंग आप कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि रिपोर्टिंग करते समय जो जड़ें हैं उसको आपको ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाना है। बस थोड़ी थोड़ी एक्स्ट्रा मिट्टी को निकाल करके आप थोड़े और बड़े पॉट में पौधे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने पौधे की रिपोर्टिंग नहीं करना चाहते हैं, उसी पौधे में आपको काम करना है, तो ऐसे पौधे की मिट्टी को पहले आप थोड़ा अच्छे से सूखने दीजिए। उसके बाद मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई करने के बाद ऊपर से चार पाँच मुट्ठी यानी जितना कंपोस्ट आप उसको ऊपर से दे सकते हैं अच्छे से आप दे सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास कंपोस्ट नहीं है तो आपको क्या करना है, चाय की सूखी पत्ती को आप कंपोस्ट की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी जो चाय की पत्ती उबल जाती है छानने के बाद, उसको आप धूप में धो करके अच्छे से सुखा करके चार पाँच चम्मच आप हर पंद्रह दिन में एक बार मोगरा के पौधे को ज़रूर दे दो, तो जो कंपोस्ट की कमी है वो पौधे में पूरी होती रहती है। पौधे की ग्रोथ ना होने के पीछे जो दूसरा कारण है वो है आप पौधे की मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली रखते हैं, यानी लगातार आपके पौधे की मिट्टी गीली रहती है, तो बीच-बीच में मिट्टी को आप सूखने दो। अगर लगातार मिट्टी गीली रहती है तो ऐसे में जो जड़ें हैं वो प्रॉपर ग्रोथ नहीं कर पाती हैं, जिससे ऊपर भी आपके पौधे में कोई ग्रोथ आपको नहीं मिलेगी, कोई नई ब्रांच निकल करके नहीं आएगी और ना ही कलियाँ और फ्लावरिंग आपको मिलेगी।
अब ग्रोथ ना होने के पीछे और फ्लावरिंग ना होने के पीछे जो तीसरा कारण है वो है आपके पौधे में न्यूट्रिशन की कमी, यानी कुछ ऐसी चीज़ें जो पौधे को ग्रोथ के लिए चाहिए, फ्लावरिंग के लिए चाहिए, वो आपके पौधे की मिट्टी में नहीं है। तो इसकी भरपाई आपको कैसे करनी है, इस कमी को आपको कैसे दूर करना है, आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। लेकिन इससे पहले आज का जो दूसरा पॉइंट है वो ये है कि काफ़ी सारे लोग कमेंट्स कर रहे हैं कि कलियां बन रही हैं लेकिन कलियां खिलती नहीं हैं, कलियां सूख करके गिर जाती हैं। तो इसके पीछे क्या वजह हो सकती है? अगर आपके पौधे में कलियां अच्छी खासी बन रही हैं लेकिन कलियां सूख रही हैं तो ओवर हीट की वजह से भी हो सकता है, क्योंकि गर्मियां बहुत ज़्यादा थी पिछले कुछ दिनों में, तो ओवर हीट होने की वजह से, मॉइस्चर की कमी की वजह से जो कलियां थी वो खिल नहीं रही थी। तो गर्मी में ये मुख्य कारण था कलियों के गिरने के पीछे। लेकिन क्योंकि अभी बारिश शुरू हो चुकी है तो मॉइस्चर की कमी बिल्कुल भी नहीं है एटमॉस्फेयर में, और मिट्टी भी हमारी काफ़ी लंबे टाइम तक गीली रहती है। तो जो दूसरा कारण है वो ये है कि आपके पौधे की मिट्टी लगातार गीली है। जब भी मिट्टी लगातार गीली रहती है तो जो जड़ें हैं वो पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं कर पाती हैं, यानी जो जड़ों का काम है वो स्लो हो जाता है। तो जिसकी वजह से ऊपर जब जड़ें पानी प्रॉपर तरीके से नहीं पहुंचा रही हैं तो मॉइस्चर की कमी बन जाती है, जिससे कलियों में मॉइस्चर की कमी होने से वो सूख जाती हैं और सूख करके खिलने से पहले ही कलियां गिर जाती हैं। इसके पीछे जो तीसरा कारण है वो ये है कि जो आपका पॉट है उसके जो छेद है वहाँ से पानी प्रॉपर तरीके से नहीं निकल रहा है, और आपको ऊपर तो मिट्टी सूखी हुई दिखाई देती है आपके पौधे की, लेकिन छेद से प्रॉपर तरीके से पानी न निकलने की वजह से जो बेस है यानी जो नीचे है जहाँ पे जड़ें हैं वहाँ पर पानी रुकी रहती है। और आपको लगता है कि पौधे में ऊपर पानी की कमी है, आप ऊपर से पानी डाल देते हैं, इस तरीके से लगातार नीचे बेस में पानी पड़ा रहता है, जिसकी वजह से मिट्टी में फंगस लग जाता है और फंगस लगने से भी कलियां प्रॉपर तरीके से खिलती नहीं है और खिलने से पहले ही सूख करके गिर जाती हैं। अब कलियों के गिरने के पीछे जो तीसरा कारण है वो है पौधे के अंदर कीड़ों का लगना। कीड़े लगने की वजह से भी कभी-कभी जो कीड़े हैं जो हमें दिखाई भी नहीं देते हैं वो कलियों के अंदर घर कर लेते हैं, अंदर से कलियों को खा लेते हैं, जिससे कलियां सूख जाती हैं और खिलती नहीं हैं और गिर जाती हैं। तो इसके लिए आप प्रॉपर जब भी आपको लगे कि आपके पौधे की जो पत्तियां हैं वो मुड़ रही हैं, सिकुड़ रही हैं, तो आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। जितने भी कीड़े जो हमको दिखाई नहीं देते हैं लेकिन उनका जो असर है पौधे के ऊपर दिखाई देता है, जैसे कि पत्तों का मुड़ना या फिर कलियों का गिरना, ऐसे में जो नीम ऑयल है वो काफ़ी इफेक्टिव रहता है। इसमें आप नीम ऑयल किसी भी दुकान से आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। आप एक चम्मच नीम ऑयल को एक लीटर पानी में घोल करके उसके साथ आप दो चार बूंदे लिक्विड सोप का भी मिला लो, क्योंकि जो ऑयल है वो प्रॉपर तरीके से पानी में घुलता नहीं है। लेकिन जब आप उसके अंदर कोई लिक्विड सोप भी साथ में मिला लोगे तो नीम ऑयल पानी में अच्छे से घुल जाएगा और उसका स्प्रे आप रेगुलर हफ्ते में, दो हफ्ते में एक बार अपने पौधे के ऊपर करते रहिए। इससे किसी भी तरीके का कोई ऐसा कीड़ा आपके पौधे के अंदर नहीं लगेगा जो कलियों को खा ले।
फ्रेंड्स, इसके बाद हमारा आखिरी टिप कि हमारे पौधे को कोई दिक्कत नहीं है, पौधा ग्रोथ भी कर रहा है लेकिन पौधा किसी भी तरीके का कोई कलियां नहीं बना रहा है और फ्लावरिंग नहीं कर रहा है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा होममेड फर्टिलाइज़र, एक ऐसा नेचुरल फर्टिलाइज़र जो पौधे के अंदर सारी ही कमी को पूरा करेगा और बहुत सारी कलियाँ और ग्रोथ आपके पौधे को मिलेगी। ये एक ऐसा फर्टिलाइज़र है जो कि बहुत ही आसानी से आप घर में बना सकते हैं और इसको बनाने के लिए आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके लिए आपको लेना है आपके घर के अंदर ही पाई जाने वाली एक ऐसी चीज़ जिसका इस्तेमाल आप मसाले के तौर पे करते हैं। ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये है सरसों के दाने। फ्रेंड, सरसों के जो दाने हैं, आप दूसरे वाले जो सरसों के दाने हैं जैसे कि जो पीले रंग का सरसों का दाना होता है उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस फर्टिलाइज़र को बनाना बहुत ही आसान है और इसको एक बार बना करके आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। और जो सरसों के दाने हैं वो बहुत ही आसानी से आप जहाँ से अपना राशन का सामान लेने जाते हैं वहाँ पर ये मिल जाते हैं। इसको आपको क्या करना है, किसी भी ग्राइंडर मिक्सचर में डाल करके इन दानों को आप पीस लीजिए और पीसने के बाद आपको एक पाउडर सा मिल जाएगा। महीन पाउडर आपको बनाना है, दरदरा पाउडर आपको नहीं बनाना है। जितना महीन आप पीस सकते हैं उतना महीन इस पाउडर को आपको पीस लेना है। इसको पीसने के बाद आप किसी भी डब्बे में जिसका ढक्कन हो उसमें बंद करके आप इसको रख दो, ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होता है। अब आपको इसका इस्तेमाल हमारे पौधे में कैसे करना है, यहाँ पर दो तरीके मैं आपको बता रही हूँ, दोनों में से कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले तरीके में आपको लेना है एक चम्मच सरसों का ये पाउडर और इसके साथ ही आपको लेना है आधा चम्मच चाय की पत्ती, फ्रेश चाय की पत्ती जो आपने अभी उबाली नहीं है, जिसकी चाय आपने नहीं बनाई है। अगर आप वो वाली चाय की पत्ती ले रहे हैं जिसको आपने धो करके सुखा करके रखा हुआ है तो उसकी मात्रा आप तीन से पाँच चम्मच ले सकते हैं। इन दोनों को आपको एक दूसरे के साथ मिला करके इसको सीधे अपने पौधे की मिट्टी में आपको दे देना है। अब यहाँ पर आपको एक कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे कि आजकल बारिश हो रही है तो हमारी मिट्टी लगातार गीली रहती है, तो आप लगातार जो मिट्टी गीली पड़ी हुई बहुत ज़्यादा गीली है तो उसमें आप इसको मत देना। मिट्टी हल्की सी मॉइश हो, ऐसी हो जो हाथ में ना चिपके तो आप इसको दे सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा गीली मिट्टी में आपको इसको नहीं डालना है। कोई भी फर्टिलाइज़र जो भी आप दे रहे हैं इस सीज़न में, तो हल्की सी मॉइश मिट्टी या थोड़ी सी जब मिट्टी ड्राई हो जाए, जब बीच बीच में बारिश रुकती है, उस समय आप इसको दे सकते हैं। इसको डालने के बाद गुड़ाई करके आप इसको अच्छे से पहले मिट्टी में मिला लो और फिर उसके बाद आप इसकी वाटरिंग कर सकते हैं। ये जो फर्टिलाइज़र मैंने आपको बताया इसको आपको पंद्रह दिन में एक बार देना है। इसके बाद अगर आपको कोई खाद इसके अंदर देना है तो कम से कम 10 से 15 दिन का गैप आप ज़रूर रखेंगे। उससे पहले आपको कोई और खाद अपने इस पौधे में नहीं देना है जिसमें आपने ये वाला फर्टिलाइज़र एक बार दे दिया। अब इस फर्टिलाइज़र को देने का एक और तरीका है, उस तरीके से भी आप इसको दे सकते हैं। दूसरे तरीके में आपको क्या करना है कि आपको लेना है एक लीटर पानी। एक लीटर पानी कम से कम आपको ले लेना है। एक लीटर पानी में आपको एक चम्मच ये जो सरसों का पाउडर है इसको अच्छे से मिला देना है, मिक्स कर देना है, घोल देना है आपको। और इसके साथ ही आपको लेना है आधा चम्मच चाय की पत्ती भी। चाय की पत्ती को देने से जो नाइट्रोजन की क्वांटिटी हमारे पौधे में वो बढ़ जाती है। और मोगरा का जो पौधा है इसको अच्छी ग्रोथ और अच्छी फ्लावरिंग के लिए सिर्फ दो चीज़ें चाहिए, वो है नाइट्रोजन और फास्फोरस। इससे जड़ों की ग्रोथ भी अच्छी रहती है और आपका पौधा ऊपर भी बहुत सारी नई ब्रांचेस को निकालता है। इन दोनों चीज़ों को आपको मिक्स करके कम से कम एक दिन के लिए ऐसे ही रख देना है। अगले दिन आपको कुछ इस तरीके का पीले रंग का कुछ लिक्विड मिलेगा। फ्रेंड्स, ये सरसों के दाने जब आप पीसते हैं, आप इसको पानी में घोलोगे तो आपको इसके ऊपर कुछ तेल जैसे ड्रॉप्स दिखाई देंगे, क्योंकि सरसों जो है वो तेल बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन ये किसी भी तरीके से आपके पौधे को नुकसान नहीं करेगा अगर आप सही तरीके से और सही मात्रा में अपने पौधे को देते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट पहुंचाएगा। जो सरसों की खली हम मार्केट से ख़रीदते हैं उसका ये रिप्लेसमेंट है, यानी सरसों की खली की जगह हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें बहुत अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन, फास्फोरस और इसके साथ ही मैग्नीशियम और आयरन भी मिल जाता है, साथ में कैल्शियम भी इसके अंदर पाया जाता है। इस लिक्विड फर्टिलाइज़र में आपको कोई भी और पानी मिलाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पहले ही हमने इसको एक लीटर पानी में भिगोया था। अब ये जो खाद आप देख रहे हैं, ये लिक्विड फर्टिलाइज़र, इसको मैं अपने दूसरे पौधे में दे रही हूँ, यानी उस पौधे में मैं नहीं दे रही हूँ जिसमें मैंने पाउडर डाला था। हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखिए, कोई भी खाद आपको बार-बार और बहुत ज़्यादा अपने पौधे को नहीं देना है। ये जो बच गया है इसको मैं अपने तीसरे पौधे में डाल देती हूँ। आप इसकी ग्रोथ भी देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया ग्रोथ कर रहा है ये वाला पौधा भी, और काफ़ी सारी नई ग्रोथ निकल करके आ गई है इसके अंदर। आप जो दोनों तरीके मैंने बताए हैं उनमें से कोई भी एक तरीके का इस्तेमाल करके अपने पौधे की ग्रोथ और फ्लावरिंग दोनों को बढ़ा सकते हैं। जो दूसरा तरीका है इससे पौधे को जल्दी से रिजल्ट मिलता है। तो, तो अगर आपको पौधे के ऊपर जल्दी से जल्दी रिजल्ट चाहिए तो आप ये जो दूसरा तरीका मैंने बताया है इसको अपने पौधे के ऊपर इस्तेमाल करें। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि तेज़ धूप में कभी भी इस फर्टिलाइज़र को आपको नहीं देना है। या तो आप सुबह सुबह दो जब धूप बिल्कुल भी ना हो, और अगर तेज़ धूप निकल चुकी है तो पौधे को पहले आप छाया में रख लो, उसके बाद आप इस फर्टिलाइज़र को डालो। तो फ्रेंड्स, इन चीज़ों का आप ध्यान रखें, बारिश में आपके पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी हो जाएगी और पूरी बारिश अभी सितंबर तक आपका पौधा फूल देता रहेगा और एक भी कली आपके पौधे की नहीं गिरेगी और ना ही सूखेगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.